नमस्कार दोस्तों, आज की हम वीडियो में बात करेंगे कि जो यूके के अंदर दंगे भड़के उसके पीछे रीज़न क्या है। एक मिनट, हाँ चल रहा है, ओके। हाँ, उसके पीछे रीज़न क्या है और वो क्या कारण है कि भाई 100 साल पुरानी जो लड़ाइयाँ हुई थी यूके के अंदर या फिर कहूँ नॉर्दर्न आयरलैंड और आयरलैंड के बीच में, वो सब चीज़ें आज की डेट में वापस रिकॉल हो रही हैं। पहले तो मैं आप लोगों को ज्योग्राफिकल कंडीशन बताऊंगा कि यूके एक्चुअल में इसमें शामिल क्या-क्या है और उस ज्योग्राफिकल कंडीशन के बाद हम बात करेंगे नॉर्दर्न आयरलैंड के हिस्ट्री के बारे में कि क्या ऐसा हुआ था कि 100 साल पहले की लड़ाइयाँ अब लोगों को या वापस याद आ रही हैं कि ऐसे दंगे जो है वो 100 साल पहले भड़के थे। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि जो न्यूज़ है, द गार्डियन न्यूज़पेपर है, उसने बताया कि जो बोरिस जॉनसन जो प्राइम मिनिस्टर हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं किसके, यूके के, यूके के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा है कि कोई भी सम्मेलन या फिर कोई भी मीटिंग जो है वो नॉर्दर्न आयरलैंड में नहीं की जाएगी। ये एक न्यूज़पेपर है द गार्डियन, इसने ये बात बोली है। क्यों नहीं की जाएगी अब उसके बारे में बात करते हैं। एक्चुअल में ये जो जगह है आप देख पा रहे हो, यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में आगजनी हुई है, यानी बसें जलाई गई हैं, बहुत ज़्यादा दंगे भड़के हैं यहाँ पर। एक बार जरा आप लोगों को मैं यूके की ज्योग्राफिकल कंडीशन बता देता हूँ कि यूके एक्चुअल में है क्या। जो यूके है वो एक्चुअल में चार देशों, चार किंगडम से मिलकर बना है। United Kingdom जो है वो चार जो किंगडम है उनसे मिलकर बना हुआ है। एक मिनट में इसका कलर चेंज कर लूँ, ये चेंज कैसे होगा, हाँ, चार किंगडम जो है उससे मिलकर बना हुआ है। पहला जो है वो स्कॉटलैंड है, वेल्स है, इंग्लैंड है, और यहाँ पर ये जो छुटकू सी चीज दिख रही है ना वो नॉर्दर्न, ये नॉर्दर्न आयरलैंड है। नॉर्दर्न आयरलैंड क्यों नाम पड़ा इसका मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो ये जो आप डायरेक्शन पढ़ते हैं ना, नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया ईस्ट, जो हम डायरेक्शन पढ़ते हैं उसके आधार पर इसका नाम जो है, इस, इस छुटकू का नाम पड़ा नॉर्दर्न आयरलैंड। वैसे, वैसे क्या हुआ कहते हैं कि आयरलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड ये एक ही हुआ करते थे। 1922 में ये जो है वो एग्जिस्ट हुआ था। उसके बारे में अभी थोड़ी देर में बात करेंगे। पहले एक बार ज्योग्राफिकल इसकी सारी की सारी लोकेशन समझ लेते हैं क्या। तो अगर आप देखें जो स्कॉटलैंड है, थोड़ा बहुत मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ। देखो स्कॉटलैंड ये जो है आपको अगर नहीं पता तो ये सैनिटरी पैड, सैनिटरी पैड जो है वो फ्री करने वाला, महिलाओं के जो सैनिटरी पैड यूज होते हैं उनके, उनको ये फ्री करने वाला पहला किंगडम था, या फिर कहेंगे कि स्कॉटलैंड में वो चीज़ें फ्री की गई हैं। फिर ये जो आप देख रहे हैं इंग्लैंड, इंग्लैंड जो है ये इस यूके का सबसे बड़ा किंगडम और महारानी जो है इनकी, महारानी एलिजाबेथ जो है वो यहीं से आती हैं। फिर इसके बाद आते हैं हम वेल्स। वेल्स जो है इसके बारे में आप लोगों को बताऊं तो आपने एक न्यू वेल्स भी एक जगह है, न्यू वेल्स जो है वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर जगह है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर वो जगह आती है जहां पर क्या हुआ करते थे, यूके से जो भी लोग जिनको सजा के तौर पर दूसरे देश से निका, इस देश से निकाला जाता था, दूसरे आइलैंड के ऊपर या दूसरे कॉन्टिनेंट में भेजा जाता था, तो उनको वहाँ पर भेजा गया ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तो उन्होंने अपने ही देश की याद में न्यू वेल्स करके एक जगह बना ली, आज भी वो एग्जिस्ट करती है। तो ये हो गया। फिर इन तीन किंगडम के बाद एक जो चौथा जो किंगडम आया या फिर एक छोटा हिस्सा हम कह सकते हैं कि नॉर्दर्न आयरलैंड आया, जो आयरलैंड का एक हिस्सा हुआ 1992 में ये एग्जिस्टेंस में आया। क्या हुआ कि जो यूके आज तक हम जानते थे कि भाई जानते ही हैं इसको, जो लोग कहते हैं कि इसका कभी सूर्यास्त नहीं होता, इसने बहुत राज किया है, जहाँ से सूरज शुरू होता है जहाँ तक सूरज ढल, जहाँ पर सूरज ढलता है वहाँ तक यूके का राज है। लेकिन यूके ने जो आज तक किया इस भूखे नंगे देश ने, भूखे नंगे देश इसलिए क्योंकि यार इनका, इनके पास काम क्या है, फूट डालो राज करो वाली जो इन्होंने नीति अपनाई, लोगों को भड़काया, लोगों में डिवीजन किया, ये जो चीज़ें इन्होंने की धर्म के आधार पर बांटने के जो इनके काम रहे हैं, आज वही चीज़ इन्हीं के देश को वो खा रही है। आज इन्हीं की वो जो चीज़ है, कह रहे हैं कि अब यूके यूनाइटेड रहेगा नहीं रहेगा, इस चीज़ के ऊपर सवाल उठ गए हैं। अब उसके ऊपर बात करेंगे। जो ये जो एक की टोपी दूसरे के ऊपर सर बिठाने वाले जो ये देश है यूके, आज उसी के एग्जिस्टेंस के ऊपर सवाल खड़े हो गए हैं। तो ये आप लोगों को ज्योग्राफिकल कंडीशन समझ में। अब एक चीज और देखते हैं, देखो क्या है कि जो यूके है, आप इसकी अगर बाउंड्री देखें ना तो ये पूरा का पूरा जल में इकलौता, मतलब कि समुद्र में अलग से पड़ा हुआ एक आइलैंड है। ये कहीं पर भी किसी के साथ लैंड बाउंड्री नहीं बनाता, सिर्फ और सिर्फ इस नॉर्दर्न आयरलैंड को छोड़ के, इस नॉर्दर्न आयरलैंड को छोड़ के और बाकी कोई भी जो यूके का कोई हिस्सा लैंड बाउंड्री नहीं बनाता। और ये जो बाउंड्री जो बनाता है वो बनाता है आयरलैंड के साथ में। अब जरा समझना, मैं आपने, मैंने ये बात क्यों बोली है। इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर 2020 को, 2020 को ब्रेग्जिट हुआ। 2020 को ब्रेग्जिट हुआ। ब्रेग्जिट में क्या हुआ, जो ईयू था, एक मिनट है क्या, यहाँ नहीं है, मैं यही बता देता हूँ। जो यू है, यू, यू के अंदर क्या थे, 28 कंट्रीज हुआ करती थी। यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन के अंदर 28 कंट्रीज हुआ करती थी। लेकिन 31 दिसंबर 2020 को जो ब्रेग्जिट हुआ, उससे क्या हुआ, यूके बाहर आ गया। यूके ने अपने, अपने आप को यू, ईयू से अलग कर लिया। और ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड है, तब ये बात हुई थी कि मैं यूके, ईयू से बाहर नहीं जाना चाहता, क्योंकि ये जो आयरलैंड आप देख रहे हैं ये अलग से सेपरेट कंट्री है, ये अलग से एक सेपरेट कंट्री है। जो इन्होंने स्टार्टिंग में कहा था आ, कि हम अलग से नहीं जाना चाहते, ये ना यू इन्होंने नॉर्दर्न आयरलैंड वालों ने बोल दिया था। और ये एक सेपरेट से अलग कंट्री है। ये जो कंट्री है वो ईयू की, यू का पार्ट है, यू का हिस्सा है। यूरोपियन यूनियन में जो देश बचे हैं उसमें से ये एक देश और है। अब इंग्लैंड, यूके ने तो अपने आप को अलग कर लिया ब्रेग्जिट से, और जो ये चीज़ें बनाते हैं, जो यहाँ पर आप बाउंड्रीज देख रहे हैं, ये देखो ये बाउंड्रीज आप देख पा रहे हैं, तो ये और किसी के साथ बाउंड्री नहीं बना रहा, सिर्फ और सिर्फ इस, इसको छोड़कर, इस रेड कलर यानी मतलब इस नॉर्दर्न आयरलैंड को छोड़कर एक छोटा सा हिस्सा देखकर ये सिर्फ और सिर्फ आयरलैंड के साथ बाउंड्री बना रहा है, जिससे क्या हो रहा है कि यूरोपियन यूनियन का जो सामान है, जितनी बाउंड्री इनको पता ही नहीं चलता कि कब इनका सामान यहाँ पर पहुँच गया, पता ही नहीं चल रहा, इतना भर भर के सामान आ रहा है इस नॉर्दर्न आयरलैंड में, आयरलैंड की तरफ से जो ईयू का जो सामान है। इस चीज को लेकर यूके परेशान हो गया। यूके जो परेशान हुआ तो इसने क्या कहा, यूके जैसे ही परेशान हुआ तो इसने फैसला किया कि भाई ये जो चीज़ें हैं अगर इसमें बाकी के यूके में ना आ जाए, स्कॉटलैंड, वेल्स, इंग्लैंड में ना आ जाए, तो इसने क्या किया, इसने ये कर दिया कि भैया इसने एक जो एक ये बाउंड्री आप देख रहे हैं ना, तो उसने एक ये बाउंड्री बना दी, इसको इरिश सी कहा जाता है क्योंकि जो आयरलैंड के नज़दीक पड़ता है तो इसको इरिश समुद्र कह लो, तो ये इरिश सी कहा गया इसको। तो यूके ने क्या करा कि इस बाउंड्री को, इस जल बाउंड्री को ही मतलब अपना एक बॉर्डर बना लिया और इसको कह दिया कि ये जो अलग हो गया और ये अलग होने के बाद ये जो यूके है बाकी का अलग हो गया। ऐसा हुआ कि फॉर एग्जाम्पल हमारे भारत में, हमारे भारत में अगर हम ये कहें कि भाई हरियाणा, अगर मैं ये कहूँ कि हरियाणा को अलग कर दिया, हरियाणा को अलग कर दिया, कहता भैया ये अलग से ट्रीट किया जाएगा इसको और इसके, इसके फैसले अलग से लिए जाएँगे, इसको कोई भी देश का हिस्सा नहीं माना, माना जाएगा, इसके लोगों को देश का हिस्सा नहीं माना, भारत का देश का हिस्सा नहीं माना जाएगा। तो इसके ऊपर क्या बीतती है, हरियाणा के ऊपर क्या बीतती है, तो ये चीज सोचो जरा। तो यही जो कंडीशन है वो इस नॉर्दर्न आयरलैंड के ऊपर बीती। इसने कहा कि यार हम जो थे वो तुम्हारे साथ जुड़े थे 1992 में और आज तुम हमको बोल रहे हो कि आ, आ, हमें अलग कर दिया, तुमने एक इमेजिनरी बाउंड्री बना ली, बॉर्डर बना लिया और हमें अलग थलग कर दिया। तो ये जो चीज हुई इसके कारण इसके अंदर दंगे भड़के और दंगे भी ऐसे भड़के जो 100 साल पहले जो यहाँ पर रिलीजियन के आधार पर भड़के थे। अभी इस चीज को मैं क्लियर करता हूँ। क्या हुआ कि 1921 में, 1921 में जो 1922 में ये एग्जिस्टेंस में आया था Northern Ireland, Northern Ireland existence में आया था। एक्चुअल में हुआ क्या करता था, यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ, ये आप देख पा रहे हो तो कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी मात्रा में यहाँ पर दंगे भड़का करते थे। 1922 में जाके इसमें कुछ दंगे शांत हुए, दंगे शांत क्या हुए, समझौता हुआ था, वो अभी थोड़ी देर बताऊँगा। एक समझौता हुआ था जिसको गुड फ्राइडे कहा गया था, इससे पहले ब्लडी संडे हुआ था, मैं उस चीज़ के ऊपर आने वाला हूँ थोड़ी देर में। तो ये 1922 में जब आ, क्या हुआ, ये यूके के साथ मिल गया, ये जो आप हिस्सा देख रहे हो, ये एक्चुअल में जो दंगे भड़के थे, एक्चुअल में जो दंगे भड़के थे वो भड़के थे रिलीजन के आधार पर। रिलीजन के आधार पर यहाँ पे दंगे भड़के थे। रिलीजन क्या थे, ये जो ये आप देख रहे हो कि 1992 में ये जो अलग हुआ, यहाँ पर ये जो ग्रीन ग्रीन कलर का जो आयरलैंड है, यहाँ पर और यहाँ पर, यहाँ पर थे प्रोटेस्टेंट। प्रोटेस्टेंट, प्रोटेस्टेंट का मतलब होता है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है, कहाँ पर है प्रोटेस्टेंट, हाँ प्रोटेस्टेंट मेजोरिटी। क्या हुआ, यहाँ पर जो ये रेड कलर का जो हिस्सा है ना, यहाँ पर, यहाँ पर हुआ करते हैं प्रोटेस्टेंट और यहाँ पर हुआ करते हैं कैथोलिक, कैथोलिक क्रिश्चियन। जो ये लड़ाई हुआ करती थी वो क्रिश्चियनिटी के ऊपर हुआ करती थी। क्रिश्चियनिटी में क्या थी कि दो, दो गुट हुए करते हैं, जिसमें एक जो गुट है वो पोप में बिलीव करते हैं। ये जो कैथोलिक है वो पोप में बिलीव करते हैं, अपनी पुराने रीति रिवाज में बिलीव करते हैं। लेकिन जो प्रोटेस्टेंट हुए हैं वो पोप में बिलीव नहीं करते थे। वो कहते थे कि हम मॉडर्न हैं, तो इस करके इन दोनों में बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ हुई, बहुत हद तक लड़ाई हुई। उन्नीस सौ साठ के बाद इनमें जैसे ही 1922 में जो हुआ, 1960 के बाद यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में लोगों के ऊपर गोलियाँ चलाई गई, इतनी ज़्यादा यहाँ पर लड़ाइयाँ हुई कि आप देखें कि 1972 के अंदर ब्लडी संडे के एक नाम से क्या हुआ, 14 कैथोलिक प्रोटेस्टर्स को गोली मार दी गई। इसको गोली कैसे मारी गई जरा एक बार समझना कि ये जो प्रोटेस्टेंट का इलाका हुआ करता था इसमें थोड़ी बहुत मात्रा के अंदर क्या था, कैथोलिक, जो कैथोलिक में बिलीव करने वाले जो कैथोलिक क्रिश्चियन हुआ करते थे वो यहाँ रहा करते थे, जिससे क्या हुआ कि ये जो प्रोटेस्टेंट है इनके ऊपर अत्याचार किया करते थे और इतना अत्याचार किया करते थे कि इनको मार दिया। लगभग लगभग तीन तीन हजार लोग मरे हैं इस, इसके दौरान। और उन्नीस सौ बहत्तर में क्या हुआ, यूके की पुलिस ने आकर चौदह कैथोलिक प्रोटेस्टर्स को ही गोली मार दी, ब्रिटिश आर्मी ने ही गोली मार दी, जिसको ब्लडी संडे नाम कहा गया। ये जो ब्लडी संडे हुआ यहां पर हुआ था। फिर इसको सुलझाने के लिए, इसको सही करने के लिए क्या हुआ, ये देखो उन्नीस सौ, अ, नाइनटीन सिक्सटी नाइन से नाइनटीन नाइनटी नाइन तक जो हुआ वो तीन हजार से ज़्यादा लोग यहाँ पर सफ़र हुए, उनको गोली मारी गई, वो बहुत ज़्यादा। तब इस चीज़ को सुधारने के लिए एक गुड फ्राइडे एग्रीमेंट हुआ, ज़्यादा ही टाइम नहीं हुआ, आप देख सकते हो नाइनटीन नाइनटी एट में हुआ जो गुड फ्राइडे हुआ, जो साइन किया गया, साइन किया गया किसके बीच में, प्रोटेस्टेंट के बीच में और एक प्लस प्लस का निशान कैथोलिक के बीच में, जो कैथोलिक, अ, क्रिश्चियन है इनके बीच में जो है वो एग्रीमेंट हुआ। इनको उन्होंने कहा कि हम अब अलग रहते हैं, जो ये आप देख पा रहे हो ना ब्रेग्जिट के क्या है, हाँ ये जो देख पा रहे हो, ये जो कहा कि हम ये अलग रहते हैं, हम यूके के साथ मिल जाएंगे और तुम अपना एक अलग कंट्री बना लो। तो ये आयरलैंड जो है वो अलग से कंट्री बनी और इसको नॉर्दर्न आयरलैंड कहा गया। जो आज की डेट में जो ब्रेग्जिट होने के कारण जो ये जो इन्होंने अपनी एक बाउंड्री बना ली, बाउंड्री बना ली, इसको अलग थलग कर दिया, फिर से वही वाले हालात आ गए, फिर से वही चीजें लड़ाई स्टार्ट होगी कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच में कि भाई हमें तुमने अलग कर दिया, हम किसके साथ जाएं, हम ना तो हम इनके साथ हैं, अब ना तुम, तुमने हमें अलग कर दिया जो हम तुम्हारे साथ मिले थे। तो ये फिर से वही लड़ाइयां फिर से यहाँ पर आ गई हैं और यूके के एग्जिस्टेंस पे फिर से सवा-, फिर से क्या मतलब सवाल खड़े हो गए कि या क्या यूनाइटेड किंगडम यूनाइटेड रह पाएगा कि नहीं रह पाएगा। वही बात होगी कि अगर बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से हुए, इन्होंने वही चीज़ें कर दी हैं। वैसे बहुत लंबी कहानी है ये मार्टिन लूथर की, आप हिस्ट्री को समझ जाओगे तो बहुत लंबी कहानी बढ़ जाती है। इसको मैं थोड़ा सा ब्रीफ करके आप लोगों को बताया। तो ये जो ब्रेग्जिट हुआ, ब्रेग्जिट करके ये अपने यूके से जो, अ, ईयू से जो यूके अलग हो गया। तो इतनी सी बात थी कि भाई जो यूके के अंदर बहुत ज़्यादा दंगे भड़क चुके हैं, इतनी सी क्या बहुत बड़ी बात है। तो कहा ना, जैसा तुम बोओगे वैसा ही तुम पाओगे। आज जिस लोगों के अंदर डिवाइड एंड रूल का जो इन्होंने खेल खेला था, आज इन्हीं के देश में वो चीज़ आ गई है। मतलब कब तक उस चीज़ को अपने देश से दूर रख पाओगे और वो चीज़ें फिर से इनके, आ, वापस आ रही हैं फिर से, क्या मतलब वहाँ आ गई हैं इनके देश में भी कभी घूम फिर के, तो तुम्हारे ऊपर वो चीज़ें आनी है। तो ये था कि भाई यूके के अंदर जो दंगे बढ़ गए हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ गए हैं, आगजनी हो रही है, लोग मर रहे हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं, दंगे भड़क रहे हैं वहाँ पे। तो इस चीज़ के ऊपर अगर एक और भी अपडेट आती है तो आप लोगों को इस चैनल के ऊपर आप लोगों को वीडियो मिल जाएगी। कैसा लगा ये आपको current affairs का टॉपिक, तो प्लीज़ कमेंट करना, और अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।